जहिन आज का वीडियो थोड़ा अलग टॉपिक पर है एक्चुली थोड़ी सी कंट्रोवर्सी हो गई है और हमको यहां आने में लेट हो गया इस वज़े से थोड़ा सा कुछ लोगों के मन में डाउट हो गया मेरा एक दोस्त है उसको थोड़ा कोरोना बहुत सीरियस हो गया वो होम आईसूलेशन में था लेकिन हालत बिगणने के वज़े से उसको हॉस्पीटल में भेजना पड़ा और आईसीउ में अभी वेडमीट है इस वज़े से हम थोड़ा उसके देखरेक में लग गये तो हम आके कुछ बता नहीं पाएं कुछ कॉंट्रोवर्सी हो गया और वो बता रहा है मेरा दोस्त की बाई जाओ अब हम थोड़ा सा ठीक हैं थोड़ा सा क्लिरिफिकेशन हो जाना चाहिए कि कुछ लोग का कंट्रोवर्सी यह है कि मेरे नाम को लेके कि मेरा नाम अमीद सिंग है कि क्या है दूसरा कि क्या हमने किसी जाती बिसेस को पंचर वाला देते हैं इधर उधर कुछ लोग अपने चैनल चमकाने के लिए किसी को बदनाम कर सकते हैं देखें जो पटना में थे हैं तो हम हर तेवार को मिल जूल के मनाते थे चाहे वह रक्षा बंदोर्स हो सरस्वती पूजा हो दिवाली हो ईदो सब तेवार मिल जूल के मनाते थे लोगडाउन के होने के वैसे ऑनलाइन आना पड़ा तो कुछ लोगों को लगा कि यह खांसना अमित सिंह लोगों ने ट्रेन करा दिये कि यह इसका नाम क्या चीज़ा है थे नाम में कुछ नहीं चुपा हुआ है देखिया हमने एक वीडियो में हसी मजाक में ऐसा एक वीड बुलाया जाने का मतलब क्या है उन लड़के इतने जीत करने लगते हैं क्लास में हो हो अब सुने चाहिए अधह आब लड़के मांनें चुकति नहीं जिस कुछ दो कि आप जहरुदिन भी पुलाया जाता है ऐसे किस्त थो हमने उसमे बोल दिया कि दो लड़कों को करें गरला कुलстранत हम को बैंक में भी बुलाया जाता है हमने यह नहीं में बोले थे तो देखिए ये चैनल जो है ये ललन टॉप के वीडियो में हमने एक स्क्रीन सोट लिया था एक लड़के ने कमेंट किया नामे कुमार आशीष इन्होंने का कि जो वीडियो अमित सिंग वाले क्लीप है उस दिन मैं भी क्लास किया था उस दिन खान सर बस ऐसे ही सारे स्टूडेंट से हंसीमजा करें कि यह सब बता रहे थे जब फ्र ने उनसे नम जानने पर जोर देने लगेथे अरे जू इदर देखो ना सूझमा मेरा नाम्त जर नहीं घंट यहिए यह ह्मार्येंब पूझेगा कि आपका नाम यादो है तो पूरा नाम मेरा खान नहीं है खान मेरा टाइटिल है यही तो हमने भी बोला ना कि खान मेरा नाम नहीं है टाइटिल है किरण पुप्लिकेसन से तो हमने 26 27 किताबी निकाली है ुसमें सब लिखा है खान सर और आपको पता है कि niaam के इसाब से आप अपने हिसाब से जैसे आरे सगरवाल है तो दूसरे का नाम नहीं लिख सकते है आपा आरे सगरवाल का नाम आपको भी नहीं पता है यह लोगो, रजिस्टेशन कराएं यह लोगो का अपना, तो वहाँ पे भी हमको आधार काट, पैनकट सब दे रहा था, उस सब में खान है, अरे यार हम कैसे बता है, हम उर्दू तक में किताब लिख भाएं उनलों के लिए, कि उनलों का भी सेलेक्शन हो जाए, रेलवे में ह बता यार उर्दू तक में किताब छपआएं, और इसको बेसिकली दिल्ली से सप्लाई हुआ था, यह कस्मीर मगरामी यह किताबे जादे बिखती है उर्दू वर्जन में, वहाँ पे भी अपने खान लिखा, अरे यार काई कैसी मान सिखता आप लोग की, अब बता कोई अम अघुन, यह इसलिए एक अजीब सा लगएगा, अब पंडी जी को धोति के लोगी दीजेगा, तू कहाँगो क्या दे रहा हो, वह गलत नहीं है, जैसे हम, जिंदिगी में कभी जीन्स नहीं पहने, हमें आपक नहीं पहनेगा, तो आप ट्वीट करा दीजेगा, जीन्स अं अपनी एक आदत बन जाती है, कोई non wage नहीं खाता है, उसे chicken दीजेगा, मरेगा नहीं, लेकिन नहीं खा पाएगा, अजीब सा उसको लगेगा, नहीं किया हमने, अब आप बते, मेरा 4 जून को, अमेरिका में एक lecture होने वाला है, वो जो भारतियम लोग हैं, जो वहां बसे बताया कि हमें आपका पूरा document चाहिए, पूरा नाम चाहिए, तब हम आपको यहां lecture की permission देंगे, online lecture होगा, हमें जाना नहीं है, वहां हमने दिया है, अब आप बताएगे, आप में से कोई उठके, कहेगा कि हम NRC के और से आया है, खांसर आप अपना paper दिखाएगे, आधार card दिखाएगे, असली नाम बते, क्या हम उसको दिखादेंगे, अरे यार कोई train का driver आपको आपको कहेगा ticket दिखाएगे, नहीं दिखाएगे, आप TT ही दिखाता है, तो हम खुद बता देंगे, और हम अगर आप प्यार से पुछते, हम खुद सोचे थे 2-4 दिन में बता दे लेकिन इतना controversy हो गया, कि अगर आप बताएगे ना, तो आप लोगो लगेगा कि खांसर डर गया, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, हम कोई आतनवादी थोड़ी है जो हम छुपेंगे, हाँ, रही बात नहीं की, तो कोन बनेगा करोड़ पती में पूछेगा, कि बताओ, real लेम आप खांसर, कम्प्यूटर जी, चारों आपसन दिया जाए, देखिये, फैजल खान भी कुछ काते है, अमीद सिंग काते है, फैजल खान, मनान खान, कम्प्यूटर जी किसे लॉक कर दिया जाए, तो आप लोग कोई जाएगे, कोन बनेगा करोड़ पती में, तो बच् भी खुल के यह नहीं कहें कि नाम यही है, हम बता देंगे आपको, जैसे कंट्रोवर्सी सांथ होगी, महमला सांथ होगी, खुद ही बता देंगे आपको, देखे, यहां से हम मुसलमान दिखते हैं, यहां से हम हिंदू दिखते हैं, इसमें से हम खांसर दिखते हैं, इसमें दिन याकना बदो याकनस्ते इदेन सरातल मुस्तिकीमा सरातल लजीनामन तालाहिम गैरिल मक्दूब अलाहिम वला जाली नामी बताए यह क्या बात है कि आपको कोई प्रूब देता है कि कुरान पढ़े अपके आलिफ लाम मीम पढ़े तो इसमें दिन अच्छा रहता है मतलब कोई गलाच चीजे नहीं आती है जो हमारे हिंदू दोस्त है वह कहते है महा मिर्तुन जे जाप किजिए वो कहते कि इससे अच्छा दिन हो जाता हम वह भी पढ़ देते है कोई कहगा गाईतरी मन पढ़ने के वह भी पढ़ देते है हम को क्या मतलब हम हिंदूस्तानी है हमें हिंदूस्तानी रहने दीजिए गीदा की वह बात यात है हर इंसान को एक समान भाव में रहना चाहिए जीत हो या हारो जैसा भी हिंदूस्तानी की तर हम रहते है में विवात कैसे हुए है कि हमने किसी को अगर 56 भोज खाने के लिए दीए उसमें एक चटनी भी है अगर वो इंसान गलती से चटनी खाके चला गया और यह सब नहीं देखा तो क्या कहेगा बाहर जाके खान सा ठीक आदमी नहीं है चटनी खिला के भेज दिया अरे भईया तुमने नहीं खाया हमने हजारो घंटा क्लास लिया यूटूब पर हमें 5% क्लास लेते हैं 95% अप्लिकेशन पर लेते हैं गलत इंसान है लेकिन आप गलत नहीं हो आपके पूरा देखना पड़े का तब नहीं समझ में आएगा जो वीडियो देख रहे हैं लोग उसके पहले का 10 मिनट और बाद का 10 मिनट देखिए पूरा हो जाएगा इवन जो आपको अपने चैनल को बढ़ाने के लिए दिखा र के लिक दिए भागता है कि नहीं तुम लिखता है देखिये खांसर कितना घमंडी है वीडियो डिलीट करने से पहले देखिए millions लोगों ने इसे देख लिया, हमने छोड़ दिया, इसको श्टाइक नहीं देते, कि पीछा गड़ी वे, इसका भी चैनल आगे बढ़े अच्छा में है, लेकिन अगर कोई ये देखेगा, तो क्या कहेगा, कि Khan sir बहुत जादे घमंडी है, ऐसे YouTube पर fake news बहुत जादे आते हैं सब आप देखें, ये लिख रहा है, सेक्स वीडियो का, डिलिट होने से पहले देखें, इसके पीछे उल्टा सीधा TikTok का गाला बजा रहा था, हमको, अब कोई देखेगा, तो ही सोचेगा, यहां किस कर रहा है किसी को, अब ये वीडियो, मिलिया उस तक में लोग इसको लेखे हुए हैं, यहां पर यह क्या लखता है खांसर की गल्फरेंड, पुरानी वाली नई वाली, यह बताएगे, यह बन्दामे न कर रहा है यहां पर? यह अम यह कुरार बईठल है, इन्हे साधी भी आ करा दिया, अब हम किसको क्या बोलेंगे यहां पर उल्टा सीधा, ह मम्मी एक बाद डर गई, हमको वीडियो कॉल करने लगी, कहा हो बेटा, कहा हो, हम क्लास में रहते हैं, तो अमोमन मोबाइल आफ या सालेंट रहता है, तो इस टाप से कहीं, कि जल्दी सर को वीडियो कॉल पर दिखाओ, हम देखें, मम्मी से पुझे क्या है, तुन्हों ने ख आ रहते हैं, कि दिखिए, इंसानियत रहनी चाहिए, सीता मा जो थी, वो लंका में भी सुरक्षी थी, और आज हम लोग अपने यहां बहन, हमारी यह लोग उत्ती सुरक्षी नहीं, इसका मतलब हम लोग बहुत गलत रास्ते पर जा रहे हैं, तो इसमें कोई गलत नहीं था तो यह को क्या लिखता है, पढ़ाई लिखाई के नाम पर देवी देवताओ का क्यों हो रहा है मजाग खांसर, हम क्यों मजाग करेंगे बहुता है कि लोकुस राम जी कर नहीं, यह बताए, यह हमने नहीं बोल, आप इस पर कोई लोग बवाल कर तो कम से कम वो पढ़े यह होगे आपका आधा सच, अब देखिए पूरा सच, इस साइट से अलू डालो, उस साइट से सूना निकालो, इतना पैसा बनेगा, आपको पता नहीं होगा क्या करना है पैसे का, मेरे शब्द नहीं है, नरेंद्र मोधी जी के शब्द है, पंदर आलाग रुपे हर बैंक अकाउंट में, और आप बैंक अकाउंट खोलने के लिए 3000 रुपे दो, अरे अब हम दोनों का टाइम कराब चला है, आपका तो कुछ जादे ही खराब चला है, हमरा तो नौर्मल है, कुछे लोग है लोग जो बढ़के हैं, आप तो जादे लोग बढ़के हैं, जब आप कि इसी को उसके जाती है, नाम से सोचने लगते हैं, तो उल्टा सिधा होता है, एक आदमी कर रहा है, खान सर का जिहादी एजेंडा बेनकाब, भाया, हम क्लास ले रहे हैं याँ पे, उसको भी बोल रहा है, इसको भी हमको लिखा है, निया इस्ट्रेन है यहाँ यह भाई आप लोग भी पढ़ गए, क्लिक काट काट के, यहाँ पढ़िए, एंटी मोधी, एंटी हिंदू, रिविल खान सर एक्सपोज, बताएए, हम एंटी मोधी हो गए, एंटी हिंदू हो गए, हमरा का मतलब है भाया, मोधी की अच्छा काम करते है, तो हम अच्छा ही भी बोलत है, गलत करेंगे, तो गलत भी बोल देंगे आप, खान सर एक बार फिर बेनकाब हो गया, लो भी यहाँ भी दंसारी के साथ, मैं राष्ट्पती के साथ, उपर राष्ट्पती के साथ, मेरा फोटो लगा दी, हम क्या करेंगे, यह दोखो, अब कुछ कहते है, मदार्सा खुद ही हो गया, 26-27 मिनट का वीडियो, यह लोग के कमाने का रास्ता है, खान सर, खान सर को गाली दो, जब बराबरी नहीं कर सकते हैं, तो जमीन के नीचे गढ़ा खुद के गिर जाए, यह देखे, उल्टा सीधा फोटो लगा रहा है, नाइट फॉल्ट, सीगर पतर, य इससे आप साब समझ सकते हैं, कि जो अपरेल का वीडियो है, उसके मई के लाष्ट में विवाद नहीं होना, यानि लोग कुछ और दिखा रहे हैं, और मैटर कुछ और है, पाकिस्तान के तहरीके लबैग पाटी के बारे में हमने बोला था, कि यह सब पंचर चाप हैसा, हम हमने किसी पूरे पाकिस्तान को नहीं बोला, नहीं किसी मुसल्मान का नाम लिया, बस आप उन वीडियो वालों को कहिए, कि इसने बुला, मुसल्मान नाम लिया, हमने तहरीके लबैग पाटी को बोला, क्योंकि यह लोग फ्रांस के राजदूत को बाहर निकाल रहते हैं, पुलिस नहीं जेल कर दिया, खुद पाकिस्तान ने जेल किया, उनके समर्थन में लोग हमको कह रहे हैं, हम इस बच्वा को बोले थे, कि तोरह तारीके लबैग पाटी वाला यहां पर पंचर साटे गया, ना कि हमने किसी मुसल्मान को बोला था, बच्पन में हम लोग के भ पुली करके पोस्टर निकाला था, और हद बेसरमी इन लोग की देखिये, कि इन्होंने अपनी संसद भावन में प्रस्ताव पारित हो गया, कि पाकिस्तान का वह राजदूद जो फ्रांस में बैठा है, उसे वापस बुलाया जाए, तो जब यह प्रस्ताव पाकिस्तान के संसद से पारित हो गया, तब पता चला कि पाकिस्तान का कोई भी राजदूद फ्रांस में बैठा ही नहीं है, इन लोग का सशुरों का मूह ला जा गया, अब इसी बीच इसमें पाकिस्तान में बहुत बवाल हो रहा था, उसी बीच एक तहरीके लबबैक पाकिस्तान की पा मेजोरोटी को अपने फेवर में लग लो हम जीच जाएंगा, तो इस सवाग चोटा सम मेजोरोटी के चकर में, कभी सीखों के उपर आतियाचार करेगा, कभी इसाईयों के उपर, कभी हिंदू के उपर, कभी जैन के उपर, मतलब वहां बहुत की उपर, टॉर्चर करते रह वहां पर, पाकिस्तान में तो यह कोई बहुत नया बात नहीं है, तो इन लोगों ने बढ़ चड़ के हिस्सा लिया, प्रांस को तो बरबाद कर देंगे, यह कर देंगे, तो उस समय कोरोना था, इम्रान खान ने इन लोग को समझाया, कि देखो यह 2020 है, तो हम 2021 में फ्रांस के राजदूद को निकालेंगे, निकालो 2021 आगया, भाई, तम भयानक हो गया, इग्यारों को पुलीस वालों को यह कैप्चर करके लेके चले गए थे सब, तरीके लब बैक वाले, बाद में उन्होंने छोड़ दिया उसको, अब इम्रान खान डूनों, डबल समस्या में पर चाथ चोटी-बोटी पार्टियां क्या चाहती है, उल्टा सीधा बयान दे दो, यह कर दो, तकि न्यूज में रहे हम, ताकि अगली बार में यह हो सके, लोकतंतमी बहुत खराब खेल होता है, किक आउट फ्रांस एंबश्डर, फ्रांस के राजदूद को बाहर निकालो अब बताए, फ्रांस के राजदूद को बाहर निकाल देने से इनका समाधान हो जाएगा, कोई समाधान नहीं होने वाला है, अई लोग राइली पे राइली करते जा रहा है, अब यह देखे, यह राइली में इवेचरा बचवा है, इसको क्या पता है कि राजदूद क्या कोई पता नहीं है, लेकिन फ्रांस के राजदूद को बाहर ले जाएगा है, इसको, इसको कोँछ पता नहीं है, बाबु लोग तुम लोग पढ़ लो, अबबा के कहने पर मताओ, अबबा तो पंचर साट ये रहे है, अइसे ही तुम लग भी करेगा ना, तो बढ़ा हो के तुम लोग भी पंचर साटेगा लोग, तो पंचर मत साटो, वरना तुमको तो पता ही है नहीं, तो कुछ नहीं होगा तो चोराब बैटके मीट काटेगा तुम, बखलोल कहीं का, बताइए, ये उमर है बच्चों को यहां पे ले आने का, बैनर से छोटा ही वेचारा ये है क्या कीजेगा, 18-19 को पैदा होने साट तो कोने काम आएगा, कोने बरतन दोएगा, कोने बखरी गाठेगा, कोने पंचर साट, एक दुगो रहे सब, तबना आदमी बहुत बहुत, दूसरा भी बाद, हमने यहां की पार्टी जो थी, तारीके लबैक, वो सब जो थे, सब उन 18-19 पैदा होगे, तो क्या होगा, आपने कहां सुन लिया, कि हमने मुसलमानों को बोला, हमने पाकिस्तानी को बोला, हम हो जो पार्टी वाले उपद्रों पहला रहे थे, उनको बोला था, और वहां का ये कल्चर है, इम्रान खान की खुद की तीन तीन पत्निया, हम भारत मे करें कि हिंदुस्तान में पढ़ाई के दोरान कभी कोई टॉपिक आएगा, तो उसको बताएगे, अब आप को कि ये, अब ऐसा थोड़ी होगा, कि हम आएगे, कहेंगे, चल मुसलमान को बदनाम किये, बहुत जादे नहीं होगा, आज बदनाम कर देते है, चलो बदनाम कर के लिए, यही बहाने, चमक जाओ, 20 मिलियन, 30 मिलियन, सबसे जादे विवाद इस पे, भारत के मुसलमान पढ़ता लिखता नहीं, पंचर साथता है, देखो भाया, यहाँ ध्यान से समझो, यह किसी दूसरे चैनल ने मेरे इस चीज पे, इस तरह से करके बनाया है, यह मेरे बताया था कि सच्चर कमीटी ने कहा था कि मुसलमानों की इस्तिती अच्छी नहीं है, सिक्षा में भी नहीं है, यह लोग, मतलब बहुत जादे सिक्षा में आगे नहीं जवरते हैं, इसी बीच हमने यह बताया था कि इनके आये का सुरोथ, जादे तर गल्फ कंट्री इन से पहले वाला वीडियो बनाए जिसमें हमने पूरा सच्चर कमीटी के बारे में बताया है, यह पीछवा लिखाया तब वो समझ जो भया, यह पॉलिटी के क्लास चल रहा है, और यह क्लास 2020 का है, अक्टूबर 2020 उसमें यह क्लास चला होगा है, यह एक और लोग कर रहे ह हमने मक्का मदीना के बारे में गलत बताया, देखिए इसराइल का टॉपिक था, जिसमें हम यह बता रहे थे कि जो अलक्सा मस्जीदे वो तीसरी सबसे मतलब पाक जगा है, जिसमें आपका काबा मदीना, जिसमें हम यह बताया थे कि मक्का ताकि आम आदमी समझ सक्या, कु पर जो मुस्लिम नहीं है उसको इतना डीटेल आप जम जम पढ़ा कि क्या होगा आपको कोई हवन कुंड बताए यूटूब पर आके कि देखिए यह हवन हो इससे होता है मिरतुन जय यक का यह फाइदा होता है पर जो काटमांडू का है वो सेफ है इसी में हम प्लेन हाइजेक के बारे में बताए कि यहां से 1999 में हमारी भारत का एयर इंडिया IC 814 यह IC 814 1999 में हाइजेक कर लिया गया था और इसे हाइजेक करके यह दिल्ली आना था लेकिन इसे अमरिट सर लैंड कराए गया फ्यूल भरके फ्यूल नहीं मिला वहां से तो फिर लाहोर ले गया वहां से फ्यूल भरके दुबई ले गया दुबई से फिर कंधार ले गया और हमारे बहुत से मासूमों को वहां 6 दिन तक बंधक बनाये गया रिपन कत्या जो honeymoon मनाने जा रहा था, अपनी शादी के नहीं नहीं शुरुआ था, उसको सीने में चाकू घुपके मार दिया इन टेरिरिष्टो ने, हम वहीं बता रहे थे, जिसमें सबसे फेमस ना मौलाना मसूद अजहर था, आप बताओ भाईया, ये कहानी तो तुने बता ये ही नाम रख देंगे, भाईया, इन ही लोग ने हाईयक किया, आप गूगल करके बताना कि जहाज को किसने हाईयक किया था, जो हमने इस पोटो में बता रहे था, आप बस वही बताएंगे, स्मोग होना चाहिए, जिस तरह से आग लगता है तो आटोमेटिक कैसे पानी न कमांडो आएंगे से खोल खाल के लेकर चल जाएंगे से इंडियार आनारमी के कमांडो चलिए, अब्दुल भाई चलिए, सुरेश जहाज उड़ाया, अब्दुल ने जहाज उड़ाया, भड़काया, जैसे अब्दुल कलाम पर सब को फक्र होता है ना, लेकिन अजमल ना बने, हाँ ये बात जरूर है कि हम अपने वीडियो में पाकिस्तान को कुछ जादे ही धो देते हैं, आप बते ही ने, जिसने हमारा P.O.K. ले लिया, जिसने ताज होटल में बंबलास्ट करके चल गया, हम उनकी इजद करेंगे, हमने वीडियों बताय तो पाकिस्तान के उसकी नक्सा की तुलना कुटा से कर दिया था, इवन गूगल पर भी यही बालक सीन दिखाएगा, हम बोल दिये था, इनका मेकप कर दिये था, बोलते था, पाकिस्तान के रहने वाले को आतंगवादी बोलते है, हम बोलते था, पाकिस्तान आतंगवादी सप्लाई कर सकता ह इसके चिन का रॹखेल बोल देते हैं कभी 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 इसको बवासिर बोल देते हैं हम क्या करेंगा वब Finnish में वियाया några करेंगा तो क्या करेंगा रहें इस की बहुत शरीत हैं।irk हम थे टीन को भीया हुआ कियामा σαक्षा है अब भाई तुमहारे देश का मैंटर है जिसमें हमने सब के वीडियो क्लिप भी दिखाई कि भारत सरकार का क्या काना है, हमारे राजदूत का क्या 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 तुमने फिलिस्तिन का साथ क्यों दिये और वो कर रहें कि फिलिस्तिन का साथ क्यों नहीं दिये वह यह आपस में है आप उसको गौर से सुनिए हमने जो ऑथेंटिक चीज थी वह ही बताया है किसके इसाब से आप चलेंगे यह देखें रिसब मिसराजी कर रहे हैं खांसर हुआ याद है अब बताओ इनका एक अलगी विचारधारा इनको सुनिए दहन से इनका सुनिए वी वी राजियू जी है करें खांजी यू यू आर आलवेज क्रिटिसाइग बीजेपी भाया बीजेपी को इन इच आफ यूर वीडियो मतलब हम हम इच आफ यूर क्लास हम हर मतलब यह लोग एक विचारधारा बना के बैठें कि यह इसके साथ में है इसके खिलाफ हुए है जो वीडियो डाले हुए उनको भी अच्छा-च्छा कमेंट सुनने को मिला होगा सबसे जब जस्ति यह कमेंट पढ़िए जतिन गुप्ता जी निकार रहा है कल तक आप खां इन लोगों ने बोला है यहां पर कभी हम लोग ट्रेंड कराया थे सारे टीचर मिलके मोधी रोजगार दो याई स्पीक अप फ़र एससी एं रेलवे स्टूडेंट्स वगरा वागा कावना रानो टी विचारी रुभी का लियाकत को एक बर जीडिपी पर हम बोल दिये थे उसी वक्त से हमको ठो सार्ट ये तो भेर चाल में फस गया है लोगह सो पते नहीं चला है क्या की Bereich कि या इन लोगों ने वैसे ही काम किया है जैसे सीवकामी दे भी चाल में फसके बाहुबली को मरवादी थे अब बाद में पस्ता के का करेंगी? इन लोग को समझ में या रही है. इन लोग को क्या बता है? पत्ना में जाम में रहा कोचिंग है, उसमें जादे जगा तो रहता है यह यह बेटने का. वहां आप देखेंगे ना, वहां एक गाईतरी परिवार है. बहुत भेहतरीन काम करते यह लोग गरीब को, आनाथ को, जो कुड़ा बिनते हैं, उन लोग को पढ़ाता है। बहुत अच्छा काम करते हैं, हम लोग इन्हें से, अफिसियल ही नहीं मिलें, लेकिन यहां के सेवक हैं, जो बच्चे हैं, वो पढ़ाते हैं। उन लोगों को हम करते हैं तुम उन्हें पढ़ाओ, तुम्हें जब भी वक्त मिले मेरे आखके पढ़ लिया करो यह लोग चिस बैच में आखके पढ़ लेते हैं, फीस नहीं लेते हैं जो वहाँ पे होटल, रेस्टोरेंट वगरा हैं तो रेस्टोरेंट में जयादे तर जो वेटर होते हैं, वह साम के ड्यूटी में लगते हैं सुबा दो पार में उत्ना रेस्टोरेंट नहीं चलता है तो वेटर जितने हैं declare हमझा बेदुरी तुम पैसा उंप देना आज भी मदरसे में वहां लोग आते हैं, आज जब यह लोग उन्हों ने ट्वीट देखा न करेंगे, सर प्लीज आप हम लोग को मत निका लिए, हम इनको कैसे समझाए, हम आप लोग को नहीं निकालेंगे, पटना में एक बहुत अच्छा, मतलब यतीम खाना कहे लिजे, मद आज बीचारी वह फोन किये थे मेरे पास की, खान साब आप लीज ये सब बंद मत किजए, कैसे बताइएर आप लोग को, आप लोग अपने चैनल को चलाने के लिए, अपने चैनल पे व्यूज पाने के लिए, पैसे कमाने के लिए, किसी कोई बद्नाम कर सकते हैं, शुक्त इंदुस्तान की इज़त करते हैं भारत मा की लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हम हर इंदुस्तानी की इज़त करें जो अच्छा इंदुस्तानी होगा उसकी तारीफ होगी जो गलत होगा उसको लोग गलत भी बोलें उसी तरह से हम हिंदु धरम इसलाम धरम सारे धर्मों की इज़त करो तो हम भाया, अल्ला, नभी, पाक, कुरान, रोजा, सब की इज़त करते हैं, लेकिन इस नाति अगर कोई कहे, कि आप हर एक मुसल्मान की इज़त कीजिए, चाहे वो अब्दूल कलाम हो, चाहे अजमल का साब हो, तो यह नहीं हो सकता है, हम यह कहेंगे, कि इस धर्म की इज़त से कमी आईगी, हम कभी नहीं हो सकती हम से, इसलाम और मुसल्मान दोनों में अंतर होता है, अभी इन लोग के हिसाब से हम क्या करेंगे, अब यह लोग कभी एक जगा बैठते हैं, एक अदमी कहेगा, फातिया गलत है, कोई मुलाना साब कहेंगे, कि मज इजराहिल RSS ने चालू किया था, आपका गुसा आएगा था, आप कुछ भी बोल दिंग, यह नहीं समझेंगे, इस गुसा से लॉस्कित्स को होता है, खुद पढ़िए, नभी पाक का कॉल समझे, गुसा हराम है, नहीं समझ में आप लोग को, हम बिवाद में इसलिए आए क्योंकि हमारे लिए देश सबसे बड़ा था, हम देश को सबसे जादे समझते हैं, लोग मेरे नाम के पीछे पढ़ते हैं, हम आप से कहते हैं, क्या आप बता सकते हैं, कि आपकी हिफाज़त के लिए बॉर्डर पे जितने फौजी खड़े हैं, आप उन फौजीयों के बहुल गए हैं, आप याद कीजिए, जब हम गुलाम थे, तो उस वक्त कितने लोगों ने सहादी दिया, लाखो लाखो लोगों की सहादत हुई, आपको उनका नाम नहीं पता है, लेकिन आपको कंट्रोवर्सी ये जानना है कि ये अमीत सिंह है या खान है, क्या बात करते ह होता जब 36 गड़ में हमारे CRPF के जवानों को घेर के मारा था उन लोगोंने, कास एक ट्वीट होता जब पाकिस्तान के कुतों में हमारे सेर को घेर लिया था, अभी ननन के लिए ट्वीट अगर ट्रेंट पे जाता तब समझ में आता, कास कभी एजूकेशन के लिए एक ट समीर हम कहते हमारा सार है, एक और से P.O.K. पाकिस्तान कब जा की है, एक और से अकसाई में की हमरियादा के इजफचतर के लेकिन जो मेरे भारतना का आचल उठाएगा उनकी कोई इजफ नहीं होगी, हम कहते है, पाकिस्तान की लोगों को हम एक बुराई निक करेंगे, बस म इम्रान खान की उजद करें, नहीं हो सकता हमको यह पर, बस हमारा लोटा दे, हमारा बस यह है कि मेरे भारतमा का नाम उचा होना चाहिए, हमें अपने से कोई मतलब नहीं रहता, हमें खुद से स्वाथ रहता, तो हम बहुत बताते कि मेरा ये मेरा हो, हम कुछ नहीं बताते, बस यह ही चाहते है मेरे भारतमा का नाम उचा रहे है, हम चाहते है कि हर एक इनसान हिंदुस्तानी के नाम से जाना जाए भारती, लेकिन क्या कहेंगे भारतमा, आज हम कोई लोग नहीं हिंदू-मुसल्मान बना दिया, आप इन लोग को साथ बुद्धी दिजिए, कि हम चीता जी इतने मुस्किल से बनवास काटी थी, रावड के लंका में जब लंका दहन देखी, यह सब कुछ होने के बावजूद, जब उनको अगनी पर इच्छा में बैठा पड़ा, तो उन्होंने क्या कहा कि हमने क्या सचा था, क्या हो गया, उन्होंने कहा कि अब हम कोई धर्ती से चले जाना चाहिए, और धर्ती में समागी, आज हमको भी लग रहा है कि अब बहुत जल्दी हमको भी यूटूब से अलविदा कहते ना चाहिए, क्योंकि अट लिस्ट इस दिन के लिए तो हम यूटूब पर आई ही नहीं थे, हम एक नॉर्मल टीचर थे, चाहिए, या नहीं चाहिए, आप अपनी राय कोमेंट में बताएंगे, कि हमने क्या गलती किया, क्या हिंदुस्तान के लिए बोलना गलत है, जो हमारा जमीन कभजा किया, जो हमारा सत्रू राष्ट है, क्या उससे भी इजद से बात किया जाए, आप जरूर बताएगे, इस एक जरूर थीवा हमने किया भी था, जहां नहीं जरूर थीवा नहीं किये थे, हम सोचे थी कि सब की बाते वहां रखेंगे, لेकिन, सोचा था कि बैट के आराम से बाते करेंगे, इससे पहले की बात होती है, आप गहर हो गया, जो हात आप की और बढ़ रहे थे मदद के-ề D कहलां कि पल दिया उन्हीं को लेकिन हमें कैते हैं कि यह सात है आप बताइए ड क्ञ जो होगा देना चाहिए यह नहीं इतना बड़ा परिवार मतलब अजीब सा लगता लेकिन आप कहेंगे तो छोड़े, अब क्या कहेंगे, लेकिन तुम साथ हो जो अपने दुनिया को दिखा देंगे, हम मोत को भी जीने का अंदाज सिखा देंगे, अब पता नहीं कौन सा वीडियो बाकरी हो जाए, मिलेंगे नेक्स्ट, जये!